Hello Friends, मेरा नाम प्रतीक गुजर है और मेरे चैनल MBOutsource में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने इंश्योरेंस की जनरल डेफिनेशन पढ़ी और वही इंश्योरेंस को मेडिकल बिलिंग में क्या कहते हैं वो भी हमने देखा कि उसको Health Insurance कहते हैं। अब मेडिकल बिलिंग में इस Health Insurance के कितने प्रकार हैं, कितने टाइप्स हैं, तो ये आज हम वीडियो में जानेंगे, ठीक है। तो दोस्तों चलिए वक्त ज़ाया ना करते हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। अगर आप इस फील्ड में बिगिनर हैं, चाहे बिगिनर नहीं है यानी आप एक्सपीरियंस होल्डर हैं, फिर भी इसको देखिए। हो सकता है ये अगर आप बिगिनर हैं तो ये आपको नहीं, अगर एज अ फ्रेशर ये इंटरव्यू के लिए काम आए, और जो एक्सपीरियंस होल्डर है अगर वो अपनी करंट कंपनी स्विच करके दूसरे कंपनी में जाना चाहते हैं तो उनके लिए भी ये इंटरव्यू क्रैक करने के लिए काम आ सकता है दोस्तों। तो दोस्तों प्लीज़ इसको एंड तक ज़रूर देखिए, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, जो चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों जैसा कि आप बोर्ड पे लिखा हुआ समझ ही गए होंगे, जो एक्सपीरियंस होल्डर है वो जल्दी समझ गए होंगे, बट जो बिगिनर है उनके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट जाएगा समझने के लिए, but don't worry, I am here for you. Okay, so what are the types of health insurance in medical billing? So I must say there are three types of health insurance in medical billing. The first one is federal, ठीक है, second one is commercial and third one is TRICARE. अब फेडरल जो है ना दोस्तों, हमारे इसमें जैसे कि गवर्नमेंट हम ऐसा बोलते हैं, सरकारी, तो इधर इसको फेडरल बोलते हैं, ठीक है। और हमारे इसमें जो प्राइवेट बोलते हैं तो इसमें इसको कमर्शियल बोलते हैं। और हमारे इसमें ट्राई केयर, ट्राई केयर यानी ये, ये जो संगठन है ये भी एक गवर्नमेंट की संगठन है, बट ये गवर्नमेंट की संगठन सिर्फ उन लोगों के लिए जो देश के लिए लड़ते हैं। जैसे हमारे देश के लिए कोई सैनिक लड़ रहा हो तो उसके लिए ये ट्राई केयर की इंश्योरेंस की सुविधा मिलेंगी। ठीक उसी प्रकार यूएस में भी ऐसा है कि ट्राई केयर की सुविधा जो है देश के जवानों के लिए होती है, ठीक है। तो दोस्तों फेडरल में यहाँ पे दो इंश्योरेंस सबसे ज़्यादा काम करते हैं, जिसका, जिसका नाम है मेडिकेयर और मेडिकेड। और कमर्शियल में बीसीबीएस जिसका स्टैंड बाय है ब्लू क्रॉस ब्लू शील्ड और म्यूचुअल ओमा और एक्सेट्रा बहुत सारे हैं कमर्शियल, ठीक है, जो आपको बताऊंगा धीरे धीरे, जब आप इसमें काम करेंगे तो आपको समझ आएगा। कमर्शियल बहुत है, बट दो ही मैंने फॉर एग्जाम्पल के तौर पे लिए हैं। और ट्राई केयर में ह्यूमाना मिलिट्री एक होता है, जो कि ह्यूमाना एक कमर्शियल इंश्योरेंस भी कहा जाता है अगर इसको सेपरेटली देखें तो, बट ये एक एच एम ओ प्लान इसके अंदर स्थापित होने के कारण ये ट्राई केयर इस ट्राई केयर यानी जो हमारे जो देश के जवान हैं, जो इंडियन सैनिक है, जैसे वैसे ही यूएस के जो सैनिक है, इसके लिए ये ह्यूमना मिलिट्री एक इंश्योरेंस होता है जो काम करता है वहाँ पे। बट इसके, इस, इसके व्यतिरिक्त तो बहुत सारे दूसरे भी इंश्योरेंस होते हैं, जैसे ह्यूमाना मिलिट्री ईस्ट एंड बहुत सारे ऐसे होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये रहा सिंपल वे में आपको बताना था कि इंश्योरेंस के तीन प्रकार होते हैं, फेडरल, कमर्शियल और ट्राई केयर। फेडरल जो होता है वो मेडिकेयर और मेडिकेड होता है, ठीक है। जिस फेडरल जो इंश्योरेंस होता है उसमें मेडिकेयर और मेडिकेड जैसी इंश्योरेंस काम करती है। कमर्शियल जो इंश्योरेंस होता है उसमें B C B S, mutual of Omaha, Emblem health etcetera ऐसी इंश्योरेंस काम करती है। और ट्राई केयर जो होता है उसमें Humana military, Humana military east, tri care ये काम करती है। तो दोस्तों आशा करता हूँ, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। डोंट वरी, इस वीडियो को इतना ही देख देखिए, आप सोच रहे होंगे कि हमें डिटेल में कुछ समझ में नहीं आया, बट डिटेल में अभी जाने की गरज नहीं है। I am here, मैं आपको धीरे धीरे हर चीज़ की गहराई में लेके जा रहा हूँ। तो हमें जो है बेस, हमारा जो है बेस, हमारी जो जड़ है वो क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको ये बताया कि Health Insurance तीन प्रकार के हैं, फेडरल, कमर्शियल और ट्राई केयर। बट दोस्तों इसमें एक जीवन का सल-, फलसफा छुपा है कि भगवान ने जब हमें धरती पे भेजा है ना, तो हमारे लिए कुछ प्लान्स करके भेजा है, ठीक है। हम ऐसा बोलते हैं कि वो अमीर है, हम गरीब है, वो मिडिल क्लास का है, तो ये भगवान ने हम सबको ऐसा ऐसी प्रक्रिया में भेजा है, ठीक है। इससे ये पता चलता है कि भगवान के पास भी टाइप्स है इंसान को नीचे भेजने के, है ना। तो दोस्तों हमेशा एक बात में रहिए, हमेशा एक बात ध्यान में रखिए कि आप जब भी धर्म संकट में हो या फिर किसी भी अच्छाई हैप्पीएस्ट मोमेंट मोमेंट में हो, तो प्लीज़ ये ध्यान में रखिए कि वो एक भगवान का टाइप है, है ना, जो आपको मिला है। तो बस सुख हो या दुख हो, भगवान को कभी भूलिए मत। हम्म? हर डेफिनेशन के पीछे एक हमारे जीवन से छुपा फ़लसफ़ा है। हम चाहे तो एक चींटी से भी सीख सकते हैं नॉलेज, मोटिवेशन ले सकते हैं। तो हर चीज़ से, एक डेफिनेशन से, या फिर चाहे दुनिया की कोई भी चीज़ से हमें एक मोटिवेशन तो ज़रूर मिलता है, तो लेना चाहिए। नो डाउट थोड़ा सा अटपटा सा है, लेकिन उसको अपने एंगल से सोच के देखिए, अच्छा लगता है।
पॉजिटिव वाइब्स आती है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया है तो प्लीज़ लाइक share comment ज़रूर करिए और कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ मुझे अप्रिशिएट कीजिए। अगर बुरा लगा है तो भी मुझे बताइए कि कहाँ मेरे अंदर कमी है। अगर मैं ज़्यादा बोर भी कर रहा हूँ आपको वीडियो के माध्यम से तो प्लीज़ मुझे बताइए वो सब चीज़ें, ठीक है? इससे मैं अपने आप को रिक्रूट करूँगा, है ना? और दोस्तों कमेंट सेक्शन में मुझे ये भी बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो कौन सा चाहिए। चलो बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हैप्पी रहिए, हेल्दी रहिए।